Hello students and welcome back to our channel Siraj Shaikh degree study. आज company final account का लेक्चर नंबर 1 है, जिसमें हम कवर करेंगे नए points of company final account. ये जो लेक्चर है ये SYBCom, SYBAF, even TYBCom के लिए भी इंपॉर्टेंट है। आज के क्लास के अंदर जो कंसेप्ट होगा वो सिर्फ और सिर्फ बैलेंस शीट से रिलेटेड होगा। SYBCom semester 4 के लिए ये जो company final account है इसमें सिर्फ बैलेंस शीट है, बट SYBAF के लिए ये जो company final account ये पूरा एक company final account होगा जिसके अंदर प्रॉफिट एंड लॉस भी आएगा, बैलेंस शीट भी आएगा और कंप्लीट एक सम भी होगा। तो B.Com यानी कि सेकेंड ईयर B.Com के लिए सिर्फ फॉर्मेट और पोस्टिंग इंपॉर्टेंट है, और BAF के लिए पूरा एक कंप्लीट पैकेज यानी कि profit and loss, balance sheet and एक complete sum भी होगा। तो स्टार्ट करेंगे आज का क्लास। देखो SYBCom के अंदर सेमेस्टर 3 में आपने एक टॉपिक किया था मैनेजमेंट अकाउंटिंग, जिसमें वर्टिकल बैलेंस शीट किया था। पैसा आएगा दो जगह से, जाएगा तीन जगह पे, अगर आपको याद रहेगा तो। याद है ऐसा कुछ? बराबर है। वो भी फाइनल अकाउंट ही है। Sources of fund, application of fund. What was sources of fund? Own fund, borrowed fund and application of fund, fixed asset, investment, working capital. तीन चीज था ना ये। अभी भी वही सारी चीजें होने वाली है। एवरीथिंग is similar, only नामकरण बदल रहा है, कंसेप्ट वही है, फाइनल अकाउंट फाइनल अकाउंट ही है। The thing is final account को प्रेजेंटेशन बदला गया है, क्योंकि अब हम करने वाले कंपनी का फाइनल अकाउंट, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बदल गया है, अकाउंट्स वही है, सब चीज वही है, एडजस्टमेंट वही, सब सेम, खाली लिखने का तरीका बदलने वाला है। क्या होता है कि पहले आपने जब 11th standard में फाइनल अकाउंट किया, that was of sole proprietor, एक गरीब दुकान वाला अपना दुकान चला रहा है, हिसाब किताब कर रहा है, तो ट्रेडिंग अकाउंट बनाता है, प्रॉफिट एंड लॉस बनाता है, बैलेंस शीट बनाता है, वो पार्टनर्स कैपिटल नहीं बनाता था। आपने लेवल अप किया, 12th में गए, उधर भी फाइनल अकाउंट आया। वहां पे जब आपने फाइनल अकाउंट किया तो पार्टनरशिप फाइनल अकाउंट किया, तो एक अकाउंट ऐड हो गया पार्टनर्स कैपिटल। 13 में मैन्युफैक्चरिंग फाइनल अकाउंट किया, तो मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट ऐड हुआ, ट्रेडिंग अकाउंट ऐड हुआ, प्रॉफिट एंड लॉस हुआ, बैलेंस शीट ऐड हो गया। 14 में जब आप आए थे, अब रिसेंट सेमेस्टर 3 के अंदर आपने फाइनल अकाउंट किया था, admission final account, retirement final account, death final, same था। अब फिर से 14 के अंदर आप करने जा रहे हो कंपनी फाइनल अकाउंट। तो SYBCom के अंदर जो अभी B.Com पढ़ने वाले देख रहे उनके लिए सिर्फ फॉर्मेट ही है इंपॉर्टेंट और कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं, क्योंकि ये टॉपिक TY में आने वाला है।
BCom की बात कर रहा हूं, BAF की नहीं। BAF पूरा अभी पढ़ने वाला है because BAF को ये टॉपिक 15th में नहीं है। BAF company final account के ऊपर जाएगा और BCom company final account BCom में पढ़ेगा, मतलब लास्ट ईयर में पढ़ने वाला है। जो आप 14 में अब पढ़ोगे वही सेम सिलेबस 15th में आप BCom वाले पढ़ने वाले हो। समझ में आ रहा है कुलदीप? तो आज फॉर्मेट लर्न कर लो, याद रखो, ताकि आपको T.Y.B.Com के अंदर काम आ जाएगी BCom वाले, और BAF वाले को तो पूरा सिलेबस कंप्लीट करना ही है। ठीक है, वीडियो के अंदर मैं BAF के पॉइंट ऑफ व्यू से ही पढ़ाने वाला हूँ, BCom के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, because BCom का सिर्फ फॉर्मेट है। तो आप फॉर्मेट भी लर्न करोगे और एडजस्टमेंट कैसे सॉल्व करते हैं, क्योंकि अगर अभी आप कर लेते हो तो 15 में आपको और easy हो जाएगा टॉपिक। ठीक है, तो don't worry, ऐसा समझो कि भाई टीवाई भी चालू हो गया अपना, टीवाई का एक टॉपिक पढ़ लिया आपने। ठीक है, क्या टेंशन जैसा है नहीं है। Okay with this? तो मैंने कहा था कि पैसा कितने जरिए से आता है, 2, और जाता है 3, ये अपने को मालूम ही था। क्लियर है? तो अब यहां पे थोड़ा सा अपग्रेड हो गया, सोर्सेज ऑफ फंड या एप्लीकेशन ऑफ फंड हट गया, इधर आया equities and liabilities. Equities and liabilities, sources of fund को कहा गया equities and liabilities, and application of fund को कहा गया है असेट्स। एप्लीकेशन ऑफ फंड को कहा गया है असेट। तो equities and liabilities and asset, equities and liabilities and asset, equities and liabilities and assets. समझ में आया क्या? ठीक है, पक्का। अगर फॉर्मेट देखने जाओगे तो बहुत बड़ा फॉर्मेट है। जैसे यहाँ पे आपको बोर्ड पे दिख रहा रहेगा इक्विटीज एंड लायबिलिटीज में शेयर होल्डर फंड है, उसके बाद I don't know वो बीच में कहां से आया, बट ठीक है, इक्विटीज एंड लायबिलिटीज है, उसके बाद आपको है बहुत सारी चीजें बीच बीच में ऐड हो रही है, बट मैं खाली एक फॉर्मेट बता रहा हूँ। चलो, this is the basic format, equities and liabilities के और असेट, दो अलग अलग नहीं बनेगा, एक ही साथ बनता है, बट आपको प्रेजेंट करने के लिए मैंने दो अलग दिखाया। इक्विटीज एंड लायबिलिटीज में शेयर होल्डर फंड है, नॉन करंट लायबिलिटीज है, करंट लायबिलिटीज है। असेट्स के अंदर नॉन करंट असेट्स है, फिर नॉन करंट इन्वेस्टमेंट है, करंट असेट्स है, तीन तीन दोनों के अंदर है। बट ये जो सीक्वेंस दिख रहा है आपको, ये सब सीक्वेंस सेम ही रहने वाला, ये बदलने वाला नहीं है। इसके अंदर कुछ भी चेंजेस नहीं करना है, ये सीक्वेंस जैसा है वैसे ही लिखना है आपको, यही इधर इंपॉर्टेंट है। अभी सीक्वेंस को याद करना is very difficult task, और इसी वजह से इसे आप रखते हो ऑप्शन में। कंपलसरी टॉपिक 20 मार्क के लिए आता ही है, और स्टूडेंट इतना बड़ा कौन याद रखेगा, ऑप्शन में कर देते। ठीक है क्या? हाँ जी। तो यहाँ पे एक थोड़ा शायद करेक्शन हो गया यहाँ पे ये, ठीक है, मैं बाद में चेंज कर दूंगा और आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। अभी फॉर्मेट को आज हम रट्टा करने वाले, रट्टा करने वाले इन सेंस मैं आपको इसका जो स्टोरी है वो बताऊंगा, ये बना कैसे था, वो स्टोरी याद रखना और आपको डेफिनेटली याद हो जाएगा। कितने लोगों को बॉलीवुड पसंद है? मेरे को, और किसको? सबको ही पसंद रहेगा क्योंकि बॉयकॉट बहुत होता है।
हाँ, बॉयकॉट बॉलीवुड, निकल जाए यहाँ से बे, निकल यहाँ से टॉलीवुड वाले, ठीक है। तो बॉलीवुड सबको पसंद है, मेरे को भी पसंद है, आपको भी पसंद है, सबको। एक्टर ऋतिक, आदित्य रॉय कपूर, हाँ चलो छोड़ो। तो we'll start with one of the famous Bollywood actor Shahrukh Khan. आज हम उसकी स्टोरी पढ़ेंगे, स्टोरी शाहरुख खान की। किसकी स्टोरी? शाहरुख खान की, that is SSRK, story SRK की, स्टोरी SRK, समझ में आया? स्टोरी शाहरुख खान की, स्टोरी शाहरुख खान की, ठीक है। जिसमें पहला S का मतलब क्या है? पहले S का मतलब है share capital, share holder fund, जिसके अंदर सबसे पहला क्या आने वाला है? एक मिनट बेटा रुक जा। पहला आने वाला है शेयर होल्डर फंड। पहला क्या आने वाला है? Share holder fund. पहला क्या आने वाला है? Share holder fund, SSR। समझ में आया? इसमें S है शेयर होल्डर फंड, उसके अंदर सबसे पहला आएगा शेयर कैपिटल, उसके अंदर सबसे पहला आएगा share capital. R reserves and surplus, R reserves and surplus. तो अपना बैलेंस शीट का शुरुआत जो होने वाला है वो SRK से होने वाला है। SSR, story Shahrukh Khan की, SSR की, ठीक है, समझ में आया? अभी मैंने वही लिख के दिया SSRK, K मतलब की है आपका, ठीक है। तो स्टोरी शाहरुख खान की, बंदा था दिल्ली में, आता है mumbai में स्ट्रगल करने के लिए, आता कैसे है सबको पता ही है। He came in the train, और ट्रेन से जैसे उतरा CSTVT station पे, तो उसने देखा एक शो चल रहा है, उसे देखा था शो चल रहा है, पर शो के अंदर ना एक ढोल बजाने वाला नहीं है और जगह खाली है, ठीक है। वो वहां से आगे गया शाहरुख खान, आगे गया एक स्टोर पे, वहां से ढोल परचेज किया। क्या किया उसने? ढोल परचेज किया। शाहरुख खान ने क्या किया? ढोल परचेज किया। क्यों? ढोल बजाने के लिए, ठीक है। तो अपनी स्टोरी आगे बढ़ती है, फिर हम चले जाते। स्टार्ट हुआ था SSR की, बराबर है।
डोल परचेस किया।
शाहरुख खान की स्टोरी स्टार्ट हुई थी SSR, बराबर है, share holder fund, share capital, reserves and surplus, share holder fund, share capital, reserves and surplus. N ने यहां पे आ जाएगा आपका non current liabilities, N non current liabilities, N non current liabilities, N non current liabilities, L long term borrowings, L long term borrowings, L long term borrowing, D deferred tax, D deferred tax liabilities, क्योंकि लायबिलिटीज है तो लायबिलिटीज ही आएगा, ठीक है, D deferred tax, D deferred tax. उसके बाद ये जो है ये साइलेंट है, इसको कुछ भी नहीं करना है, ढोल के अंदर DH का कुछ काम नहीं है। O से अदर लायबिलिटीज, O से अदर लायबिलिटीज, O से अदर लायबिलिटीज, O से अदर लायबिलिटीज, और L से है लॉन्ग टर्म प्रोविजन। यहाँ पे था लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स, यहाँ पे long term provision, long term borrowings, long term provision, long term borrowings, long term provision. समझ में आया क्या? क्लियर है यहाँ तक? पक्का? चलिए फिर ठीक है, आ जाते हैं यहाँ पे। सबसे पहला शाहरुख खान आया था, उसकी स्टोरी स्टार्ट हुई SSR ने नॉन करंट लायबिलिटीज, बराबर है। उसके बाद लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स, उसके बाद डिफर्ड बोरोइंग, डिफर्ड बोरोइंग नहीं डिफर्ड Tax बोरोइंग बोलते हैं इसे, डिफर्ड Tax याद रखना, ठीक है, डिफर्ड Tax या तो डिफर्ड बोरोइंग मैंने लिखा है। उसके बाद यहाँ पे एक मिसिंग वर्ड है, यहाँ पे मैंने आपको बताया था, देखो DHH तो मिसिंग, O से यहाँ पे लिखना है अदर लायबिलिटीज, ओ से लिखना है अदर लायबिलिटीज, तो यहाँ पे आ गया है, उधर आपको लिखना है अदर लायबिलिटीज, समझ में आया। उसके बाद है long term provision, long term provision, समझ में आ गया क्या? करेक्शन है थोड़ा सा यहाँ पे, यहाँ पे जो आने वाला है वर्ड उसका नाम क्या है, other liabilities, other liabilities, other liabilities, समझ में आया ये? ठीक है, ये अलग है, ये अलग चीज है, वो उधर करेक्शन करने का मेरे को, मैं करेक्शन करके आपको दे दूंगा। यहाँ पे सी आएगा deferred tax, sorry other liabilities, other liability, और ये जो डिफर्ड बोरोइंग्स है यहाँ पे भी मैं करेक्शन करके दूंगा डिफर्ड Tax लायबिलिटीज, वो असेट्स का अलग है और वो अलग है, दोनों में आता है, इसके लिए वो इधर आ गया। हाँ, एच साइलेंट है, बोला था ना एच साइलेंट है, हाँ देखो, ठीक है, क्लियर हो गया। शाहरुख खान ने ली ढोल, ने ली ढोल, ढोल के अंदर DH silent है, ओ और एल याद रखना है, ठीक है, समझा यहां तक?
पक्का समझा है? चलिए भाई, उसने ढोल ले लिया। अब वो ढोल लेके चला कहाँ गया? सीएसटी में। कहाँ गया वो? सीएसटी में। कहाँ गया वो? सीएसटी में। CST। C stands for current liability. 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 S stands for short term borrowing. S stands for short term borrowing. T stands for trade payable. T stands for trade payable. CST. Shahrukh Khan आया, उसने ढोल लिया और ढोल लेके कहाँ गया? सीएसटी में। सीएसटी में क्यों गया? ढोल बजाने के लिए। कहाँ? ऑर्केस्ट्रा शो में। कहाँ? ऑर्केस्ट्रा शो में। कहाँ? ऑर्केस्ट्रा शो में। कहाँ? ऑर्केस्ट्रा शो में। O other current liabilities, S short term provision. Other current provision या तो लायबिलिटीज शॉर्ट टर्म प्रोविजन। समझ में आया क्या? तो ये आपका लायबिलिटीज का फॉर्मेट है, याद रहेगा, याद रहेगा। SSR story Shahrukh Khan की, ने ली ढोल, सीएसटी गया ऑर्केस्ट्रा शो करने। समझ में आया क्या? SSR ने ली ढोल, सीएसटी गया ऑर्केस्ट्रा शो में। देखो अभी बोलता हूं, अगर ये फॉर्मेट याद हो जाएगा फाइनल अकाउंट easy हो जाएगा। यही डिफिकल्ट पार्ट है। और सिर्फ ये नहीं पढ़ाऊंगा मैं, प्रॉफिट एंड लॉस भी करवा दूंगा। पहला एस शेयर होल्डर फंड, फिर share capital, reserves and surplus, N non current liabilities, long term borrowing, deferred tax. इधर डिफर्ड Tax याद रखना, बोरोइंग नहीं, डिफर्ड Tax लायबिलिटीज। अदर यहाँ पे आएगा अदर प्रोविजन या तो लायबिलिटीज ले लो, फिर लॉन्ग टर्म प्रोविजन। समझ में आया क्या? उसके बाद current liabilities, short term borrowing, trade payable, other current liabilities, short term provision. समझ में आया? अब इसका टोटल ले लेंगे, ये आपका लायबिलिटीज का टोटल आ जाएगा। डन। अब इस बंदे ने, शाहरुख खान जब आया mumbai में, उसने देखा भाई जगह था, ऑर्केस्ट्रा शो में ढोल लिया, बजा रहा है बजा रहा है, लेकिन उसको मजा नहीं आ रहा लाइफ में। कि he was singing कि अब मैं क्या करने आया हूं, उतना उधर से अपना घर बार छोड़ के मैं इधर क्यों आया हूं। तो उसे फिर मजा नहीं आया। हाँ, उसके बाद उसको क्या हुआ भाई, मजा नहीं आया। अब वो क्यों नहीं मजा आया वो बताएगा तेरे को। अब जब उसे मजा नहीं आया तो उसका हम लोग कहते हैं फिर उसे मजा नहीं आया। फिर मतलब एफ फिक्स असेट, फिर का एफ मतलब फिर फिक्स असेट। मजा के जगह पे मैंने यहाँ पे आपको मजा वर्ड दिया, बट एक्चुअल में उधर मजा नहीं लिखना। फिर उसे ठीक नहीं लगा, फिर उसे ठीक नहीं लगा, फिर उसे ठीक नहीं लगा। अब जो ढूंढ मत, इधर देख।
फिर ठीक नहीं लगा, फिर ठीक नहीं लगा, फिर ठीक नहीं लगा। क्यों उसे ठीक नहीं लगा? क्योंकि वो सोच रहा है यार इतना दूर मैं आया हूं, ढोल बजाने आया हूं? नहीं। फिर इसमें एफ का मतलब है fix asset, T tangible asset, intangible asset, tangible asset, intangible asset, tangible asset, intangible. फिर उसे ठीक नहीं, नहीं का एन यहां पे आएगा आपको नॉन करंट इन्वेस्टमेंट, नहीं का एन आएगा non current investment, non current investment. फिर ठीक नहीं लगा, लगा में एल यहां पे आने वाला है आपको long term loan and advances, long term loans and advances, long term loans and advances. Clear है यहां तक? फिर ठीक नहीं लगा, फिर ठीक नहीं लगा, फिर ठीक नहीं लगा। समझ में आया क्या? नॉन करंट असेट है वो, उसको कुछ भी नहीं करना। असेट्स के अंदर पहला है नॉन करंट असेट, उसका कोई कीवर्ड नहीं है, इधर मैंने हाईलाइट करके रखा बट वो कीवर्ड में नहीं है। फिर ठीक नहीं लगा, ठीक है। F fix asset, fix asset के दो टाइप होते हैं, टैंजिबल और इनटैंजिबल। टैंजिबल इनटैंजिबल नहीं, non current investment, long term. अब ये बीच में आया हुआ है डिफर्ड Tax असेट, इसीलिए आता है, एक्चुअल में वो इसी का पार्ट है, ठीक है क्या। उसके बाद ठीक नहीं लगा, अदर नॉन करंट असेट लगा, और ओ ऐसा ही एक पार्ट है खाली उसका, अदर नॉन करंट असेट। यहां तक ठीक है क्या जानवी, क्लियर? अब जब उसे ठीक नहीं लगा, जब उसे ठीक नहीं लगा तो उसका मोटिव था क्या? mumbai आना, बड़ा एक्टर बनना, बराबर है, हाँ या नहीं? तो अब उसकी तलाश चली, इनकी तलाश सिनेमा एक्टर की ओर चली, इनकी तलाश चली में यहां पे पहला सी है सी, चली इनकी तलाश सिनेमा स्टार की ओर, की ओर। समझ में आया क्या? तो चली इनकी तलाश सिनेमा स्टार की ओर, चली इनकी तलाश सिनेमा स्टार की ओर। क्लियर है क्या? पक्का? जिसमें पहला सी है current investment, I inventories, T trade receivable, C cash and cash equivalent, S short term loan and advances, O other current assets. ठीक है, देखो ये कीवर्ड के हिसाब से याद रखो या बाय हार्ट करके याद रखो, वो आपका लुकआउट है। मैं ये नहीं फोर्स कर रहा हूं ऐसे ही पढ़ाई करना है। अगर आपको ऐसे ही याद होता है, ऐसे आपको डायरेक्ट रट्टा मार के याद होता है, जैसे आपको याद होता है आप याद करो। आपको क्वेश्चन टी फॉर्मेट में दिया जाएगा, टी फॉर्मेट में, और ऐसे आपको पोस्टिंग करना है। डायरेक्ट आप पोस्ट नहीं कर सकते हो। आपको जितने भी हेडिंग्स दिख रहे, अभी इसके अंदर दो तीन चीजें और ऐड हो सकती है अमाउंट, तो आपको उसका एक वर्किंग बनाना पड़ता है, जिसे आप कहते हो नोट्स टू अकाउंट।
और नोट्स टू अकाउंट जितना बनेगा, जो जो नंबर है बनेगा वो नंबर लिखने का, और फिर उसका अमाउंट इनके सामने आके फिल इन the blank करना होता है। मतलब शेयर कैपिटल का एक अकाउंट बनेगा, रिजर्व एंड सरप्लस का अकाउंट नहीं बनेगा, एक्चुअल में एक फॉर्मेट बनेगा, पर्टिकुलर रुपीज रुपीज, जैसे ये दिख रहा है ना पर्टिकुलर रुपीज, ऐसे बनेगा। अभी शेयर कैपिटल में हो सकता है इक्विटी कैपिटल है, प्रेफरेंस कैपिटल है, कॉल्स इन अरियर है, फोरफीचर है, तो ये सारे अमाउंट को डायरेक्टली इधर तो नहीं प्रेजेंट कर सकते, तो उधर लिखने का, उसका टोटल करने का और यहाँ पे लाके उसका टोटल लिखने का। फिर रिजर्व एंड सरप्लस में अकेला रिजर्व तो नहीं रहेगा, रिजर्व में जनरल रिजर्व है, रेवेन्यू रिजर्व है, कैपिटल रिजर्व है, सिक्योरिटी, बहुत सारे रिजर्व होते हैं, तो उसका शेड्यूल बनेगा, वो शेड्यूल के अंदर वो सब लिखना जाएगा, टोटल किया जाएगा और फिर उसको यहाँ पे पोस्ट किया जाएगा। तो आंसर ये है, बट ये आंसर के लिए आपको नोट्स अकाउंट बनाना पड़ता है और फिर नोट्स के अंदर जो भी अमाउंट आएगा उसका पोस्टिंग यहाँ पे करना है। समझ में आया क्या? तो ये आपका बेसिक फॉर्मेट है। फिर से एक बार खाली रिवाइज करते हैं, फिर वाइंड अप करता हूँ। SSR जिसके अंदर share holder fund, share capital, reserve and surplus. ने ली ढोल के अंदर non current liabilities, long terms, deferred tax liabilities, H नहीं है, O है अदर करंट लायबिलिटीज, L है लॉन्ग टर्म प्रोविजंस, बराबर। फिर CST current liabilities, short term borrowing, trade payable, orchestra show, other current liabilities, short term provision. समझ में आया क्या? फिर उसके बाद फिर ठीक नहीं लगा, fix asset, tangible, intangible, non current investment, long terms, loans and advances, other non current assets. ठीक है, चली इनकी तलाश सिनेमा स्टार की ओर। चली C current investment, I inventories, T trade payable, cash and cash equivalent, short term loans and advances, other current assets. समझ में आया यहां तक? पक्का समझा है? आज क्लास के लिए इतना ही करेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में इसके आगे के सम्स को कंटिन्यू करेंगे। होपफुली आपको वीडियो पसंद आ रहेगा तो प्लीज वीडियो को Like कर देना, फ्रेंड्स ग्रुप में share करना, channel को subscribe करना। Thank you for watching the video.